चलिए गाइस क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है if K and L shell of an atom are full then what would be the total number of electrons in the atom. तो देखो ये के एक शेल है, एल एक शेल है। मैंने आपको बताया था ना कि ये बोर्स मॉडल ऑफ एटम में जो इलेक्ट्रॉन है वो ऑर्बिट में घूमते हैं। तो ऑर्बिट के नाम दे रखे हैं भाई, ये के एल एम और ऐसे चलते रहते हैं। तो के जो है वो पहला ऑर्बिट है, एल जो है वो दूसरा है, एम जो है वो तीसरा है, एन जो है चौथा है, और ऐसे चलते जाते हैं, ठीक है। तो इनमें के में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, एल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, उसका एक पता लगाने का एक फॉर्मूला होता है जिसका ये है वो फॉर्मूला टू एन स्क्वायर। तो ये एन क्या है इसमें, एन है नंबर ऑफ शेल, मतलब कौन से नंबर का शेल है, कौन से नंबर का शेल है। तो अगर मैं मेरे को पता लगाना है मान लो कि के में यानी पहले शेल में मैक्सिमम, मैक्सिमम ध्यान रखना मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन है, ये क्या दिखाता है, मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बताता है कि मैक्सिमम इतने आएंगे, इससे ज्यादा नहीं आ सकते, समझ रहे हो, मैक्सिमम इतने आएंगे। तो भाई हमें अगर मान लो पता लगाना है के में कितने आएंगे मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन, तो के कौन सा है, पहला नंबर ऑफ शेल है, तो यहाँ पर एन की जगह वन डाल दूंगा इस फॉर्मूले में, तो देखते हैं कितना आएगा, टू, एन की जगह वन डाला, वन का स्क्वायर, तो कितना हो गया टू इंटू वन का स्क्वायर यानी वन, टू इंटू वन टू। तो हमें पता चल गया कि के में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन आएंगे। फिर अगर मेरे को एल का पता लगाना हो तो एल कौन से नंबर का शेल है, टू, तो एन की जगह यहाँ टू डालूंगा तो क्या आएगा टू, और एन की जगह टू डाला, टू का स्क्वायर, तो कितने हो गए टू, टू का स्क्वायर फोर, फोर इंटू टू एट। तो इसमें एल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, एट इलेक्ट्रॉन आएंगे। अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि के और एल दो शेल हैं जो कि फुल है, मतलब टोटली फुल है, तो हमें पता है मैक्सिमम टू आ सकते हैं, तो के में टू होंगे जब टोटली फुल है तो, और एल में मैक्सिमम एट आ सकते हैं और वो कह रहा है टोटली फुल है तो यानी आठ होंगे, तो टू प्लस एट टेन। तो ये पूछा है कि ऐसा जो एटम है जिसमें के शेल और एल शेल दोनों भर गए तो उसके कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे, तो उसके इलेक्ट्रॉन होंगे दस। ठीक है, समझ आ गया? नहीं समझ आया तो दोबारा सुन लेना, तब भी समझना है तो कमेंट सेक्शन तो आपके पास है ही, उसमें पूछो, मैं दोबारा पढ़ा दूंगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं।